दोस्तो क्या आपको Jio Sim नहीं यूज़ करने चाहिए? क्या Jio आपका डेटा है कर रहा है? क्या Jio की Sim यूज़ करने से आपका फोन ब्लॉक हो जाएगा? या 31 दिसंबर 2016 के बाद आपको Jio को रेंटल पे करना पड़ेगा? तो दोस्तो इनी सारे सवालों के जवाब मैं आपके सामने लेके आया हूँ अपनी इस वीडियो में तो मेरी वीडियो अन तक देखते रहे हैं तो दोस्तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपको Jio Sim खरीदी चाहिए कि नहीं? दोस्तो ये तो आप पे डिबेट करता है अगर आप Jio Sim का लाब उठाना चाहते हैं फ्री सर्विसिस का लाब उठाना चाहते हैं तो आप Jio Sim खरीदी इसमें कोई गलत बात नहीं है आप Jio Sim खरीद सकते हैं वो बिल्कुल सेफ है जैसे कि कुछ लोगों का मानना ही कि अगर आप Jio Sim खरीदे हैं और उसका यूज करते हैं अपने फोन में तो आपका फोन ब्लॉग हो जाएगा और आपका IMEI नमबर ब्लॉग हो जाएगा आप उस Jio Sim के बाद कोई और से नहीं यूज कर सकते हैं दोस्तों कभी ऐसा हुआ है क्या कि अगर आपको इस यूज कर रहे हैं और आपका फोन ब्लॉग हो गया हो तो ऐसे वे जिन लोगों को Jio Sim नहीं मिलती है वो कुछ अफवाय फैला देते हैं कि Jio अपना ओरिजिनल आधारगार्ट सब्मिट कर रहा है लोगों का ताकि लोग Jio Sim ना यूज कर पाए और उनको छोड़ी सांस तरह मिल जाए जैसे आप सबने कहानी तो पड़ी होगी न आपसे रेंटल लेगा Jio आपका डेटा यहां से विदेश में ट्रांसफर कर रहा है आपकी सारी इंफोर्मिशन है की जा रही है दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है यह सरासर सिरे से खालिज करता हूं भैसको यह सारे रूमर्स है इन सब बातों का रेल लाइफ से कोई लेना दिना नहीं है तो दोस्तों अगर आप रिलैंस जियो सिम लेना जाते हैं तो बेजी जाक उसको खडीद लीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है अगर हाला कि अभी उसमें कुछ प्रॉब्लम चल रही है जैसे कि और सारी कंपनी उनको प्रॉइड कर रहे हैं पॉइ जादा मारा मारी है बट अभी कुछ हद तक इनकी कॉलिंग सर्विसीज में बहुत जादा सुधार आया है दोस्तों वक्त भीतने के साथ साथ जियो की सर्विसीज भी काफी अच्छी हो दी जाएंगी जैसे कि बात करें अगर जियो तीर मंस के बाद आप से कुछ चार्ज क अगर आप उनका इंटरेट यूज करते हैं तो आप सिर्फ उसका ही पे करेंगे तो दोस्तों ऐसे घुबराने में लिए कोई बात नहीं है सारे गूमर्स जोटे हैं जियो आपके साथ कुछ गलत नहीं करेगा क्योंकि बहुत बड़ी कंपनी है इंडिया में लीगली कस्ट मत लीजिए कोई ग्रूमर्स को मत मानिए अगर आप जियो सिम लेना चाते हैं उनको खड़ी दिया उसको यूज करिए तीम महीं तक जब तक यह ओफर खतम नहीं होता है तो इंजोई करिए दोस्तों और फाल्तु के जोटी अफवाहों में मत पढ़िए दोस्तों यह मेरी चोटी सी अवेरनेस विडियो थी, ओप आप सबको अच्छी लगे हो अगर अच्छी लगे हो तो प्रीज इसको लाइक करेगा और शेयर करेगा तो दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज से इसको सब्सक्राइब कर दीजे क् का एक सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट करता है और अच्छे अच्छी और इंट्रस्टिंग वीडियो बनाने के लिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अपनी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ तो तब तक आप अपना ध्यान लखिए हसते रहें मुस्कुराते रह और अपनी लाइफ में यूही आगे बढ़ते रहें